हेलो, राम राम सा खम्बागणी। मैं विवेक कुमार फिर से आप सभी का अपने YouTube चैनल UV Competitions में स्वागत करता हूं। साथियों मेरे, मैं लेकर उपस्थित हूं राजस्थान का सामान्य ज्ञान एक पंक्ति में प्रश्नों का संग्रह। आज के राजस्थान के सामान्य ज्ञान में हम अध्याय 31 की बात करेंगे। साथियों 30 लेसन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। कितने? 30 लेसन। लगभग 1500 प्लस क्वेश्चंस आपके हो चुके हैं, जो कि राजस्थान राज्य की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। साथियों आपनो राजस्थान की इस कड़ी में शुरू करते अध्याय 31। उससे पहले आपको बता देते हैं कि साथियों लेसन पूरा देखा करें, वीडियो पूरा कंप्लीट देखें, वीडियो आपके लिए है, आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। साथियों ईंटों का कुआं किस स्थान पर मिला था? तो ईंटों का कुआं मिला था कालीबंगा सभ्यता में। कालीबंगा नामक स्थान पर मिला था। कालीबंगा कहाँ है? हनुमानगढ़ में। साथियों मेरे एक, यदि आपको सभ्यताएं पढ़नी है तो सभ्यताओं के लिए आप हमारे Playlist में जाइए। Playlist में आपको 4 वीडियो मिलेंगे जो कि राजस्थान राज्य की सभ्यताओं से संबंधित है। धातु के औजार कहाँ मिले थे, जिसे औजारों की नगरी कहते हैं? कुराड़ा से। गुलवीरत किस राजकुमारी की दायमा थी? राजकुमारी फिरोजा कुंवारी की। महारावल चंद्रवीर सिंह ने राजस्थान संघ के निर्माण के समय विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं। यह किस रियासत से संबंधित थे? तो ये थे बांसवाड़ा रियासत से संबंधित। साथियों राजस्थान राज्य का एकीकरण की बात की जाए तो राजस्थान राज्य का एकीकरण 7 चरणों में संपन्न हुआ। शुरू हुआ था 18 मार्च 1948 को, खत्म हुआ था 1 नवंबर 1956 को, जो कि वर्तमान राजस्थान है। साथियों राजस्थान संघ की स्थापना हुई थी द्वितीय चरण में, राजस्थान एकीकरण के द्वितीय चरण में, जिसकी स्थापना कब हुई थी? 25 मार्च 1948 को। साथियों मेरे 25 मार्च 1948 को कोटा, बूंदी, झालावाड़, टोंक, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, किशनगढ़ और शाहपुरा का विलय होकर राजस्थान संघ बना। मत्स्य संघ पहले से बना हुआ था। मत्स्य संघ में ये रियासतें और मिलाकर क्या बना दिया गया? राजस्थान संघ। राजस्थान संघ के उद्घाटन करता थे एन वी गाडगिल। इसके प्रधानमंत्री बनाए गए प्रोफेसर गोकुललाल असावा। राज प्रमुख बनाए गए कोटा के महारावल भीम सिंह और उपराज प्रमुख थे बूंदी महाराजा बहादुर सिंह। तो स्थापना कब हुई थी? 25 मार्च 1948 को।
नेक्स्ट, तो रणथंभौर दुर्ग की कुंजी किस दुर्ग को कहा जाता है? झाइन दुर्ग को। सिरोही के सहसमहल देवड़ा के समकालीन मेवाड़ के शासक कौन थे? महाराणा कुंभा। मेवाड़ शैली का सबसे प्राचीन ग्रंथ कौन सा है? श्रावक प्रतिक्रमण चूर्णी। राजस्थान में सबसे कम जनजाति के लोग किस जिले में रहते हैं? बीकानेर जिले में। राजस्थान एकीकरण के सातवें चरण 1 नवंबर 1956 के समय राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन थे? श्री मोहनलाल सुखाड़िया। साथियों मेरे राजस्थान राज्य का एकीकरण का सातवां चरण जो कि वर्तमान राजस्थान है, यह हुआ था 1 नवंबर 1956 को। कब स्थापना हुई? 1 नवंबर 1956 को। इसीलिए कह रहा हूं मेरे प्यारे साथियों, वीडियो पूरा देखा करें, क्योंकि पूरा वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, हर वीडियो में आपके लिए कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट डला हुआ है। राजस्थान का एकीकरण 7 चरणों में संपन्न हुआ। लगभग मैं आपको 4 या 5 चरण करवा चुका हूँ, जो कि विभिन्न प्रकार के वीडियो में विभिन्न विभिन्न चरणों का डिस्क्रिप्शन सहित बताया हुआ है। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरा देखें। तो बात की जाए सातवें चरण की, तो सातवां चरण जो कि वर्तमान राजस्थान है, उसकी स्थापना हुई थी 1 नवंबर 1956 को। इसकी राजधानी बनाई गई थी जयपुर। साथियों मेरे 1 नवंबर 1956 को राज्य पुनर्गठन आयोग श्री फजल अली की अध्यक्षता में गठित की सिफारिशों के अनुसार सिरोही की आबू व दिलवाड़ा तहसीलें, मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में मानपुरा तहसील का सुनेल टप्पा व अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र राजस्थान में मिला दिया गया तथा राज्य के झालावाड़ जिले का सिरोंज क्षेत्र मध्य प्रदेश में मिला दिया गया था। 1 नवंबर 1956 को जब वर्तमान राजस्थान का स्वरूप आया तो उस समय राजस्थान के मुख्यमंत्री थे मोहनलाल सुखाड़िया। ये हमारा क्वेश्चन था। तो मुख्यमंत्री कौन थे? मोहनलाल सुखाड़िया। और राजधानी थी जयपुर। किसको राजधानी बना दिया गया था? जयपुर को। साथियों मेरे सातवें चरण में राज प्रमुख का पद खत्म कर दिया गया और राज प्रमुख की जगह राज्यपाल का पद स्वीकृत कर दिया गया। और प्रथम राज्यपाल कौन थे राजस्थान के? गुरुमुख निहाल सिंह। तो प्रथम राज्यपाल कौन थे? गुरुमुख निहाल सिंह। राजस्थान एकीकरण के पश्चात राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन थे? मोहनलाल सुखाड़िया। नेक्स्ट, स्वाधीनता के समय भारत के वायसराय और गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। राजस्थान राज्य में काष्ठ कला की दृष्टि से प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? चित्तौड़गढ़ का बस्सी। मारवाड़ी भाषा का प्रथम व्याकरण किसके द्वारा लिखा गया था? रामकरण आसोपा के द्वारा। लाल पत्थरों से निर्मित मेहरानगढ़ किस पहाड़ी पर अवस्थित है? चित्र चिड़ियाकूट पहाड़ी पर। किस रियासत ने भारत में विलय हेतु विलय पत्र पर सर्वप्रथम हस्ताक्षर किए थे? बीकानेर रियासत ने। राजस्थान के किस दुर्ग को चिल्ह का टीला भी कहा जाता है? जयगढ़ दुर्ग को।
नेक्स्ट है, स्वतंत्रता के बाद देसी रियासतों का एकीकरण किसके प्रयासों से संपन्न हुआ? साथियों मेरे, देसी रियासतों का एकीकरण संपन्न हुआ सरदार वल्लभ भाई पटेल और वीपी मेनन के प्रयासों से। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो कि राजस्थान राज्य के होल लौह पुरुष थे, सॉरी नहीं, भारत के लौह पुरुष थे, और इसके अलावा भारत के स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री थे। राजस्थान की कला, साहित्य और संस्कृति में सर्वाधिक योगदान किस जाति का है? राजपूत जाति का। भारत में मिलने के लिए सम्मेलन पत्र पर हस्ताक्षर करने वाली अंतिम राजस्थान की रियासत कौन सी थी? धौलपुर रियासत। साथियों, रक्षाबंधन का त्यौहार कब मनाया जाता है? श्रावण माह की पूर्णिमा को। मेरे प्यारे साथियों, रक्षाबंधन भाई और बहन के प्यार का प्रतीक रक्षाबंधन त्यौहार प्रत्येक वर्ष श्रावण पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। श्रावण यानी कि सावन महीने में मनाए जाने के कारण इसे सावणी या सलूनो भी कहते हैं। रक्षाबंधन में राखी का या रक्षा सूत्र का सबसे अधिक महत्व होता है। राखी या रक्षा सूत्र का। राखी कच्चे सूत जैसे सस्ती वस्तु से लेकर रंगीन कलावे, रेशमी धागे तथा सोने चांदी जैसी महंगी वस्तु तक भी हो सकती है। रक्षाबंधन भाई बहन के रिश्ते का प्रसिद्ध त्यौहार है। रक्षा का मतलब होता है सुरक्षा और बंधन का मतलब होता है बाध्य। रक्षाबंधन त्यौहार भाई को बहन के प्रति सुरक्षा करने के लिए बाध्य करता है। वर्तमान में इसके अनेक रूप सामने आते रहते हैं, कभी कुछ आता है कभी कुछ आता है, लेकिन अगर असली मतलब की बात की जाए तो रक्षाबंधन भाई का बहन के प्रति सुरक्षा करने का बाध्य करता है, सुरक्षा करने को बाध्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या, किस रियासत ने अपने राज्य में पूर्ण उत्तरदायी शासन की स्थापना 14 अगस्त 1947 को ही कर दी थी? शाहपुरा रियासत ने। प्रथम बार पशुपालन की जानकारी किस सभ्यता से मिली थी? बागोर सभ्यता से। तो साथियों मेरे, सभ्यताएं आप पढ़िए, आपको सभ्यताएं डिस्क्रिप्शन के साथ मिलेंगी हमारी Playlist में। फिरोजा मस्जिद और तोप मस्जिद कहाँ पर स्थित है? जालोर में। 8वीं शताब्दी में चित्तौड़गढ़ को किसने बसाया था? चित्रांगद या चित्रांग मौर्य ने। सिरोही के किस देवड़ा शासक ने लोयना का किला बनवाया था? अखिराज देवड़ा ने। नेक्स्ट, सिरोही के किस देवड़ा शासक के साथ मेवाड़ के महाराणा अमर सिंह की पुत्री का विवाह हुआ था? राज सिंह देवड़ा के साथ। बिजोलिया ठिकाना किसने बसाया था? अशोक परमार ने। किस जनजाति में शिशु का नामकरण जिस दिन या महीने में बालक का जन्म होता है उसी दिन या महीने के नाम पर रख दिया जाता है? तो राजस्थान राज्य की अगड़ी पिछड़ी जाति भील जनजाति ने।
राजस्थान की किस शैली में पुरुष चित्रण का पता तिलक से ही लग जाता है? यह पता लगता है नाथ द्वारा शैली में। राजस्थान में बीकानेर शैली, बनी शैली, किशनगढ़ शैली विभिन्न प्रकार की शैलियां हैं जिनका की वर्णन आपको मिलता रहेगा, डिस्क्रिप्शन आपको मिलता रहेगा। वीडियो पूरा देखें, कंप्लीट वीडियो आपके लिए है, आपके एग्जाम्स की दृष्टि से बनाया गया है। साथियों मेरे क्वेश्चंस पॉइंट टू पॉइंट चलेंगे, हम पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं जो कि आपके लिए इजी समझने में आसान होंगे। राजस्थान की किस जनजाति में मृत्यु के बारहवें दिन शव का अंतिम संस्कार करते हैं? तो गरासिया जनजाति में, जो कि उदयपुर दक्षिणी राजस्थान की साइड मिलती है। सामाजिक सुधार के लिए जम्मा जागरण अभियान किस लोक देवता के द्वारा चलाया गया था? रामदेव जी के द्वारा। फौलाद से बनी हुई वस्तुओं पर सोने के पतले तारों की जड़ाई करने का को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है कोप्तगिरी। नेक्स्ट, राजस्थान की किस जनजाति का एक गोत्र अटक है? कौन सी जनजाति है? भील जनजाति का। राजस्थान का कौन सा मेला जिस पर भारत सरकार ने मार्च 1988 में रोक लगा दी थी? वह मेला था रानी सती का मेला। जैसलमेर जिले में पति के परदेश जाने पर उसके वियोग में गाए जाने वाला गीत क्या कहलाता है? झोरबा। संयुक्त राजस्थान या संयुक्त व्रत राजस्थान पंचम चरण तक राजस्थान की कितनी रियासतें शामिल हो चुकी थी? लगभग 18 रियासतें। साथियों मेरे, राजस्थान एकीकरण का पांचवा चरण जिसे कि संयुक्त व्रत Rajasthan, United State of Greater Rajasthan कहा जाता है, इसकी स्थापना हुई थी 15 मई उन्नीस सौ उनचास को और भारत सरकार ने शंकरादेव समिति की सिफारिश को ध्यान में रखते हुए मत्स्य संघ को व्रत राजस्थान में मिला दिया था और उसको नाम दे दिया गया व्रत संयुक्त व्रत राजस्थान। मत्स्य संघ प्लस में व्रत राजस्थान, नाम दे दिया संयुक्त व्रत राजस्थान। अलवर, भरतपुर, किशनगढ़, करौली, धौलपुर, टोंक, बूंदी, कोटा, शाहपुरा, उदयपुर इत्यादि रियासत इसमें मिल चुकी थी। और कुल कितनी रियासतें हो चुकी थी? 18 रियासतें। साथियों जब पंचम चरण आया, संयुक्त व्रत राजस्थान बना, तो प्रधानमंत्री का पद समाप्त कर कर मुख्यमंत्री का पद सृजित कर दिया गया और राजधानी बना दी गई जयपुर। प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री और राज प्रमुख थे मानसिंह द्वितीय जयपुर से। तो आपने आज ही के वीडियो में तीन चरण पढ़ लिए, सातवां चरण, पांचवां चरण और दूसरा चरण।
तो है ना काम की चीज, तो प्लीज वीडियो पूरा देखें, कंप्लीट वीडियो ही आपके लिए बहुत कुछ सिखाएगा। नेक्स्ट, रसिया राजस्थान के किस क्षेत्र में गाया जाने वाला गीत है? पूर्वी राजस्थान में। राशि झालानी की सुप्रसिद्ध ऐतिहासिक कृति कौन सी है? विल्लण चंपावती। मौर्य काल के समय राजस्थान में कौन सी भाषा का प्रचलन था? प्राकृतिक भाषा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का दोहरे परकोटे वाला दुर्ग कौन सा है जिसे अंग्रेज भी नहीं जीत पाए थे? तो यह भरतपुर का किला, जिसे लोहारगढ़ दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। ऊंट की खाल पर स्वर्णिम नक्काशी की कला क्या कहलाती है? उस्ता कला। साथियों, राजस्थान राज्य में ऊंट पर विभिन्न प्रकार की कलाएं प्रदर्शित कर दी जाती है। ऊंट जो कि राजस्थान राज्य का राष्ट्रीय पशु है, 2014 में घोषित हो चुका है। उसकी जो खाल होती है उस पर बालों को हटाकर और विभिन्न प्रकार की नक्काशी कर दी जाती है और यह नक्काशी कहलाती है उस्ता कला। क्या कहलाती है? उस्ता कला। नेक्स्ट, देसी रियासतों को आत्मनिर्णय का अधिकार किसके द्वारा प्राप्त हुआ था? भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा। मांडू के सुल्तान महमूद खिलजी ने किस दुर्ग का नाम मुस्तफाबाद रखा था? गागरोन दुर्ग का। चित्तौड़गढ़ का प्रथम जौहर किसने किया था? रानी पद्मिनी ने। किस महाराव के काल में मानशाही तलवार बनी थी? मानसिंह द्वितीय के काल में। मेवाड़ के राणा लाखा के काल में बूंदी के शासक कौन थे? शासक थे वीर सिंह। नेक्स्ट है, जैत्र सिंह और दिल्ली सुल्तान इल्तुतमिश के मध्य कौन सा युद्ध लड़ा गया था? तो इन दोनों के मध्य दो युद्ध लड़े गए थे, एक था नागदा का युद्ध और दूसरा बोतला का युद्ध। अजमेर के राजा माणिक राय के पुत्र का क्या नाम था जिसे हाड़ा शाखा का आदि पुरुष कहा जाता था? अनुराज। 1906 ईस्वी में पृथ्वी सिंह ने किस नाम का एक कर लागू कर दिया था? तलवार बंधाई कर। साथियों, विभिन्न प्रकार के कर लागू होते रहते थे, चलते रहते, हटते रहते थे। ये तो राजस्थान की परंपरा थी। राजस्थान में राजा गए, रजवाड़े गए, लेकिन राजपूत नहीं गए। राजपूत हैं अभी भी, रजवाड़े अभी भी हैं, लेकिन उनका शासन चला गया। तो साथियों, बहुत कुछ सीखने को है, बहुत कुछ पढ़ने को है। विजय सिंह पथिक का वास्तविक नाम क्या था? उनका नाम था Bhup Singh. Next, Mountbatten plan कब घोषित हुआ था? जून 1947 में। किस वर्ष में विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन में भाग लिया था? वर्ष 1916 में। आज के हमारे अध्याय 31 का अंतिम क्वेश्चन, राजस्थान के किस देवता ने वृक्ष काटने पर रोक लगाई थी? तल्लीनाथ ने।
तो साथियों 31 अध्याय कंप्लीट हुए। प्लीज वॉच कंटिन्यू, क्योंकि अभी तो हमें 2500+ क्वेश्चंस कंप्लीट करने हैं। मेरे प्यारे साथियों, यदि आपने वीडियो देखा और वीडियो देखने के बाद यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है और अभी तक आपने हमारा चैनल UV Competition सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी ज्वाइन करें। और साथ ही वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट तो बनता है मेरे साथ, तो प्लीज़ एक बार कमेंट जरूर करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन दबाएं जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। थैंक यू सो मच, धन्यवाद। राम राम सा, खम्बागणी, जय राजस्थान।